हेलो दोस्तों, कैसे हो आप? स्वागत है आप सभी का अपने YouTube channel electrical JNP पे। उम्मीद करता हूं कि आप सभी बहुत ही अच्छे होंगे। तो आज की वीडियो में हम लोग सीखने वाले हैं माइक्रो circuit. तो stabilizer mein माइक्रो circuit को किस तरीके से lagaya jata है, ख़राब होने पे किस तरीके से चेंज किया जाता है, आज की वीडियो में हम लोग यही सीखने वाले हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले मैं बता दूं कि अभी तक आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करें और कोई भी जवाब हो सुझाव हो तो अपनी राय हमें कमेंट में ज़रूर दें। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो देख सकते हैं यहाँ पे ये फाइव के वी का automatic stabilizer है, जो कि इसमें हमने ट्रांसफार्मर को चेंज कर दिया है क्योंकि इसका ट्रांसफार्मर जल गया था। और आज की वीडियो में हम इसके circuit को चेंज करना सीखेंगे, किस तरीके इस, इसको circuit को lagaya jata है, आज के वीडियो में यही सीखेंगे। इसमें देख सकते हैं माइक्रो circuit पुराना लगा हुआ है और इसके बदले हम इसमें नया circuit लगाएंगे। तो यहाँ पे पहले हम इस circuit को निकाल लेते हैं और इसके connection kaise करेंगे पूरी जानकारी दूंगा मैं, और एक एक पॉइंट के बारे में मैं बताऊंगा कि इसमें कौन से वायर कहाँ पे जुड़ते हैं। तो पहले हम इस circuit को निकाल लेते हैं। तो यहाँ पे हमने circuit को बाहर निकाल लिया है। इसके ये वायर देख सकते हैं जो लीड है ये इसके एलईडी के लिए है, देख सकते हैं। तो इसको रहने देते हैं। यहाँ पे हम समझ लेते हैं ये हमारे पास जो ये माइक्रो circuit है। तो यहाँ पे ये देख सकते हैं इसमें सिंगल पी सेट है जिससे हम वोल्टेज को एडजस्टेबल करते हैं। और यहाँ पे ये आईसी, यहाँ पे देख सकते हैं इसके जैक जिसमें हमारे जो वायर्स जुड़ेंगे, जो कि हमारे पैन, जो कि हमारे रिले और हमारे ट्रांसफार्मर की जो वाइंडिंग की है, जो कॉयल की है। तो यहाँ पे देख सकते हैं एल टी एल टी दो लिखा हुआ है। तो ये यहाँ पे हमारे ट्रांसफार्मर के वायर जुड़ेंगे, जो कि देख सकते हैं यहाँ पे ये अट्ठारह वोल्ट जो सप्लाई है देख सकते हैं। तो हमारे जो दोनों वायर हैं आपस में यहाँ पे आके जुड़ेंगे। तीसरा यहाँ पे देख सकते हैं ये कॉमन, जो कि यहाँ पे देख सकते हैं ये कॉमन जो कि ट्रांसफार्मर के वायर के बगल में बिल्कुल है। यहाँ पे ये रिले के पॉइंट देख सकते हैं, यहाँ पे चारों आपस में शॉर्ट है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे चारों जो connection है आपस में शॉर्ट है। तो हमारा ये कॉमन का पॉइंट है। तो यहाँ पे हमारा ये कॉमन का पॉइंट लगेगा, देख सकते हैं, जिसमें यहाँ पे लिखा भी हुआ है कॉमन। और उसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं I P two, I P one, उसके बाद ओ पी, उसके बाद यहाँ पे आपको मैं दिखा देता हूँ एक एक करके। तो यहाँ पे पहला जो है कि हमारा ये है, देख सकते हैं यहाँ पे दूसरा ऐसे सीरियल करके हमारा ये रिले का connection है। और इसमें दोस्तों कुछ अलग लिखा हुआ है, हालांकि सेम है। यहाँ पे आपको मैं दिखा देता हूँ। यहाँ पे ये कट जो कि हमारा ये चार नंबर है और ये ओ, ओ पी जो लिखा हुआ है वो हमारा जो है तीन नंबर है जो कि आउटपुट की है। तो इसमें दोस्तों दो एक दो तीन चार करके है और इसमें ओ टी कट ऐसे है। तो चलिए चेंज करते हैं।
तो यहाँ पे हम पुराना वाला circuit निकाल लिए हैं और पुराने वाले circuit में अगर मैं आपको दिखाऊं तो नए के मुकाबले यहाँ पे देख सकते हैं इसमें एक पी सेट लगा हुआ है। और यहाँ पे अगर मैं आपको दिखाऊं तो यहाँ पे दो पी सेट आप देख सकते हैं, जिसमें से ये हमारा ये सेटिंग का पी सेट है जो वोल्टेज को एडजस्टेबल करने के लिए होता है, जो कि देख सकते हैं यहाँ पे लिखा हुआ है सेटिंग, आप देखेंगे ध्यान से तो यहाँ पे लिखा हुआ है। और ये वाला जो हमारा जो ये पी सेट है ये टाइमर के लिए है, जो कि टाइमिंग को सेट करने के लिए होता है। तो इसमें जो है कि दोनों दिया हुआ है। और अगर मैं इसके जो है जैक की बात करूं तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, इसमें अगर मैं आपको दिखाने की कोशिश करूँ तो यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे सीरियल नंबर करके लिखा हुआ है, जो कि एक दो तीन चार करके लिखा हुआ है। और उसमें जो है कि कट और वहाँ पे जो है कि ओ पी और वहाँ पे पिन वन पिन टू लिखा हुआ है यहाँ पे, लेकिन सिंपल है। हालांकि बहुत इजी है दोस्तों, आप बहुत ही आसान तरीके से कर सकते हैं। अगर आप लोगों को ये हमारा वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। चैनल पे पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। अगर आप लोग को ये connection नहीं समझ में आया तो आप लोग प्लीज़ मुझे कमेंट में लिखिएगा, मैं इस पर फिर से आपको एक वीडियो बना के अच्छी तरीके से बता दूंगा। तो फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।